नमस्ते दोस्तों इस चैनल में आपका स्वागत है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बहुए फड़के तो पूरी होती है, मनो कामनाए, अंग का फड़कना ईश्वर का संकेत, जानिये अंग फड़कने का फल प्रकृती किस रूप से आपको होने वाली घटना की इंडिकेशन देती है, डॉट नेचर अचानक कोई कार्य नहीं करती है, वह हमेशा पूर्व सूचना या चेतावनी जरूर देती है, डॉट समवेधनशी लोग इसको ततकाल भाब जाते हैं, और अलर्ट हो जाते हैं Twitching of Eyebrows, पहले समय में लोग नेचर के बहुत निकट थे, लोग मूल से जुड़े हुए थे, लेकिन आज के इस योग में व्यक्ती नेचर से दूर हो गया है, जिसकी वज़ा से उसको नेचर के संकेच समझ ही आते हैं प्रकृती की इन सब सूचनाओं के लिए पूरा एक शास्त्र है, शकुन शास्त्र है इस विशय पर घाग भड़्डरी ने मौसम से संबंधित कई सूत्र दिये हैं जिसमें अंग का फड़कना अच्छे और बुरे दोनों ही घटनाओं की पूर्व सूचना एवं चेतावनी है इस बात का ध्यान रखना है कि कोई भी अंग फड़कना नेचरल होना चाहिए यानि लगातार कई दिन तक फड़कते रहना कोई संकेत नहीं बलकि यह कोई अन्य समस्या हो सकती है इसको शकुन से न जोड़े हमारे शरीर में आख सबसे अधिक फड़कती है लोग इसे लेकर शुभशुब जानने के लिए व्याकुल रहते हैं समुद्र शास्त्र के अनुसार स्त्री या पुरुष की भौहों यानी की आईब्रो के फड़कने का कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है और ये हमें भविश में घटने वाली घटनाओं को लेकर सूचित करते हैं आईब्रो के फड़कने से ना सिर्फ आप केवल अपनी आर्थिक स्थिती के बारे में जान सकते हैं बलकि विवा और दूसरे कई अन्य विशों के बारे में भी जान सकते हैं आईए जानते हैं आईब्रो यानी भौहों के फड़कने का क्या है मतलब बनते हैं विवाह के योग वहीं अगर दोनों आइबरों के बीच का स्थान फड़के तो माना जाता है कि लाइफ में प्रेम का आगमन होने वाला है या लव लाइफ बहतर होने वाली है पूरी होने वाली है मनोकामना अगर दोनों आइब्रो फड़कने लगे तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है यह संकेत है कि आपकी कोई बड़ी मनोकामना पूरी होने वाली है वही अगर राइट साइड वाली आग का मध्य भाग फड़के तो व्यक्ति अपने लक्ष को प्राप कर धन और सम्मान प्राप करता है बाई भौह फड़कने का भारतिय समुदायों का मानना है कि बाई भौह का फड़कना एक अच्छा या बुरा शगुन हो सकता है यहार इस बात पर निर्भर करता है कि इसे कौन महसूस करता है बाई भौह का फड़कना पुरुषों के लिए एक अप्शकुन है लेकिन महिलाओं के लिए एक अच्छा शगुन है उदाहरन के लिए बाई भौह फड़कने पर कोई पुरुष बीमार हो सकता है लेकिन महिला धन्वान और सम्रद होती है बाई भौह फड़कने का क्या मतलब होता है? अगर किसी पुरुष का बाई भौह भड़कता है तो इसे शुब नहीं कहा जा सकता है क्योंकि बाई भौह फड़कने से यह दर्शाता है कि उस व्यक्ति पर निकट भविश में कोई संकट आने वाला है वहीं दूसरी तरफ स्त्री की बात करें तो बाई भौह का फड़कना बेहद शुब माना जाता है क्योंकि स्त्री के बाई भौह फड़कने का अर्थ होता है, उसे कोई शुप समाचार मिलने वाला है, बाई भौह के फड़कने से यहां भी दर्शाता है, कि उस महिला के आने वाले निकट भविश्य में खुशियां भी मिल सकती है. दाहिनी भौह फड़कने का क्या मतलब होता है? अगर किसी पुरुष का दाहिनी भौह भड़कता है और वालगार फड़क रहा है, तो यहां एक शुप संकेत होता है, इसका अर्थ होता है, कि उसे कोई शुप समाचार सुने को मिल सकता है. लेकिन वही स्त्री की बात करें, तो दाहिनी भौह का फड़कना शुब नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि अगर स्त्री का दाहिनी भौह फड़कना है, तो उसे निकट भविश्य में कोई संकट आने वाला है. इस स्टोरी में दी गई सूचनाए सामान्य मान्यताओं पर आधारित है, अब विडियो इनकी पुष्टी नहीं करता है, इन तत्यों को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशग्य से संपर्क करें.